जहिन चात्रों मैं इशार रहमत competition community के इस question air program में आप सभी का स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप अपनी प्रतियोगी परिच्छाओं की निरंतरता बिलकुल बरकरार रखें और साथ में एक युद्धिस तर पे तैयारी कर रहें और ये नाम सुनके थोड़ा confusion आया होगा दिमाग में थोड़ा confuse हुए होगे तो confuse नहीं होना है आसानी से समझते हैं जो question session program यूटूब में चल रहा है हफते में चार दिन subject wise, topic wise वो वैसा ही चलते रहेगा उसी पे ही आधारित है आपका question air program जो की सिर्फ और सिप मिलेगा हमार हमारे competition community के mobile app में और competition community के website में अब इसको access करने का तरीका भी समझाता हूँ लेकिन उससे पहले याद रखना है इसके फायदे क्या है इसमें आपके performance नजर आएंगे वो कुछ इस प्रकार से होंगे देखे कि जो बच्चा पूरे हफते 4 दिन अच्छा perform करता और first rank में आता है तो याद रखेगा उस बच्चे को monthly current magazine जो है current magazine जो monthly होती है हमारी आती है competition community की वो मिलेगा free of cost ठीक है ebook reader के माध्यम से उसके बाद यहाँ देखे कि जो बच्चा अगर पूरे महिने भर में perform करता है तो उसको 5 test series जो की आगे आने वाले prelims के लिए competition community में हो रही है तो अगर 5 question सही बनाता है तो उसे 2 star मिलेंगे जो बच्चा 7 question सही बनाता है तो इसको 3 star 2 बच्चा 9 question आपका सही बनाता है तो उसको 4 star और जो बच्चा 10 के 10 सही questions बनाता है तो उसे 5 star मिलेंगे, इसी के according ही आपका measurement सारा होगा, then उसके बाद आपका result रिलीस किया जाएगा, ठीक है, और याद रखना है चात्रों कि अगर mobile app download करने के माध्यम से किसी प्रकार से समस्या होगी, तो आप question session program में यहाँ देख सकते हैं question session program के नीचे में description box में आपका mobile app का link दिया हुआ, उसे click करेंगे, then आप Google store में जाएंगे, Google store में download करना होगा उसे, और download करने के पस्चाद आपका क्या होगा, उसमें login करना होगा, और login करने के पस्चाद आप देखेंगे, कि सामने में आपको question year program दिखाई देगा, अब जो है आपके लिए challenge आता है, आप 10 में से 10 question अगर सहीं बनाते हैं, और आपका, अगर आप perform कर आते हैं, तो आपको website में आप दिखे जाएंगे, या आपका नाम शो करेगा उसमें, ठीक है, जहिंचातरों मैं इशार हमत competition community के इस question session program में आप सभी का स्वागत करता हूँ, और आशा करता हूँ, कि इसी प्रकार आप अपनी प्रतियोगी परिच्छाओं की निरंतरता बि अपनी प्रतियोगी परिच्छाओं के लिए, अगर दिरंतर संकल्पित है, अगर इसको आसान भासा में समझें, तो इस प्रकार से है, कि अगर हमने ठान लिया, कि हमें प्रतियोगी परिच्छा निकालनी है, यानि हमें administrative service लेना है, तो हमें कोई नहीं रोक सकता, कि कोई नियती भी हमें नहीं रोक सकती, ठीक है, तो याद रखिएगा, हमें इसी प्रकार से अपनी निरंतरता बरकरार रखना है, और साथ में एक युद्धिस तरपे त पढ़ रहे हैं भारत के, और याद रखेगा, इससे पहले बहुत सारे वीडियोज आएं, जो छातर पहली बार इस वीडियो को देख रहा होगा, वो start से start करे, जिससे कि आपका सारा चीज, quick revision format में, एक smart study के तोर पे सारी चीज़े cover करता हुआ, यहां तक के पहुँचे, औ मैं उसे चाहूँगा, निवेदन करना चाहूँगा, कि वो चैनल को सब्सक्राइब करे, और बैल आइकोन दबाए, ताकि उसे notification सारा मिल सके, ठीक है, और प्राचीन आकरमण, यहां थोड़ी गलती हुई है, छमा चाहूँगा छातरो, प्राचीन भारत में, विदेसी आकर आकरमण कारी जितने आए, उसे हम समझते हैं, लेकिन उससे पहले जानना है, एक तथ्य, जो कि एक कहा जा सकता है कि हमेशा इसको पढ़ाई के तौर पे आपन देखते हैं, कि वासुदेव कुटुम्बकम की नीती और अतिती देव भवा की नीती के तहात मेरे से भी अगर आकरमण कारी आकरमण कर पाए, ऐसा बिल्कुल नहीं है, याद रखिएगा छात्रो अगर इसे हम वैचारिक दिरिष्टिकोर से समझें, तो कुछ इस प्रकार से समझ सकते हैं, कि अतिती देव भवा की जो हमारी सभ्यता है, जो हमारी संस्कृति है, जो हमारी नीती है, वो हम उसका सेवा सतकार करेंगे, बिल्कुल उसका पैर धुलाएंगे और बताएंगे कि पैर इसलिए धुलाया जा रहा है, कि इससे भी साब जगह में आपको बैठाल के जो है, आपको भोजन परोसा जाएगा, एक सी वैचारिक दिष्टिकोर से समझना है इसे, ठीक है, सतकार हमेशा करते रहेंगे, वासुदेव कुटुमबकम का सास्त्र हमें बताता है, हमारा सास्त्र सिखाता है, वासुदेव कुटुमबकम का सास्त्र, उसमें ये है कि विश्व जो है हमारा घर है, और विश्व हमारा घर है, तो हम विश्व को क्या देखते हैं, अपने प प्रकार से जीते हैं अगर देखें एक छोटा सोधारन अगर देखें तो भारत के एक व्यक्ति हैं जो कि Google में क्या है नाम नहीं लेना चाहूंगा वह भारत का इंडिवीजुली प्रतिनिधित है गूगल में जो कि विश्ववयापी प्रसिद्ध है गूगल है तो वह जाके वासुदेव कुटूम्बकम की नीती के तहत प्रदर्शित कर रहे हैं कि भारत आपका निगेटिविटी में नहीं जा आपका अतिती देवभवा के तहट उनका सेवा सत्कार किये तो आपका उन लोग जो है अपने जगा बना लिए बिल्कुल ऐसा नहीं है याद रखिएगा उस समय की सोच पे निर्भर करता है उस समय के साधन पे निर्भर करता है कि वैक्ती का उस समय सोच कैसा था जिसकी वज पढ़ेंगे गुपतवंस में जिन्होंने क्या बुलते हैं विश्व विजयता क्या सपना देखा समराठ असोच के बारे में अगर देखें तो उन्होंने जो है अफगानिस्तान वाले चेतर तक कि अपने सम्राजी का विस्तार किया तो यह सब सारी चीजे जो है और दुसर बिल्कुल भी सही है और जो नीती हमारे जो सास्त्र सिखाता है हमें वासुदेव कुटुमबकम की विश्ववयापी सोच की और आपका अतिती देवभवा का जो सोच समझाता है सास्त्र हमारा वो था है और रहेगा इसकी वज़ा से कोई अवहलनाय नहीं हुई है यह आपका सस्त्र का उपयोग करता है तो याद रखिएगा चात्रों मैं बार बार इस पर बल क्यों दे रहों कि वासुदेव कुटुमबकम की सभ्वयता जो है उसकी वज़ा से आकरमन नहीं हुआ है तो जो है किसी प्रकार की अवहलनाय मान सिकता है जो है अपने अंदर नही बात कर रहा था हमें राजनेतिक दिशटिकोन से नहीं समझना है लेकिन सिर्फ समझाने के लिए बोल रहा हूं कि हमारा सास्थ्र हमें छतरी धर्म का पालन करना भी सिखाता है अगर कोई सस्त्र और का उप्योग करता है तो हम जो है क्या नहीं करींगे रोटी नहीं बिल रहे ठीक है तो इस प्रकार से समझना है इतना क्लियर हुआ होगा अशा करता हूं आप लोग को नहीं हुआ होगा तो एक बार फिर से दोहरा के देखिएगा अच्छी तरह से समझिएगा ज्यादा समय ना लेते हुए आइए स्टार्ट करते हैं ठीक है तो प्राचीन भारत में बोल रहा है आपका मौरीवंस पढ़ा हमने तो मौरीवंस के पहले धनानंद के सासनकाल में सिकंदर ने आक्रमण किया ठीक है सिकंदर आक्रमण करना चाहता था जो कि भारत के उत्तर पस्चिमी वाले छेत्र में सफल रहा किस वज़ा से आमभीक ने अधिनता स्विकार कर ठीक है हमारे थाल में ही छेत था और जो प्रतापी राजा था पूरस उस जो उसने युद्ध किया लेकिन युद्ध करने के पश्चात हार गया और उसने जो है ना चाहते वह भी उसकी अधिनता स्विकार कर ली अपनी जान को बचाने के कारण ठीक है इस प्रकार के तत्य हमने पढ़े है ठीक है तो याद रखना है चात्रो कि यह सबसे पहले इतने चीजों में आपने को याद रखना है आपका सिक अंदर हो गया उसके बाद हो गया डेमेट्रियस और मिनांडर हो गया उनलोग भी अक्रमाण किये थे ना कब किये थे पुश मुत्र सुंगे का का आपको तो यह क्लियर कर रहों कि दिमाग में एक स्ट्रक्चर सैट होना चाहिए जिससे सारी चीजे हमको याद हो सके और पेपर हॉल का प्रेशर हम यहीं से मिंटेन करें मतब रिलीस कर दें ठीक है उसके बाद आपके मिलेंगे पल्लव आय पार्थियन कहा जाता है ठीसिय जिसे शक उसके बाद यूची शासक जो है कुषान यह दोनों एक दुसरे भाई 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 है एक दुसरे से लड़क्या है ठीक है उसके बाद जो है हुड आकरमन कारी हुए तो याद रखना है कि इतना सारा चीज हमारे दिमार को क्लियर होना चाहिए अगर नोट्स बना चाहता था हमारे अगर नेंए टो डहाँ ने उसके बाद देख जाता हुए जो हमारी सब्यता हैं। है हमारी जो गंगा जमना की तहजीब है उसको जो है हमें पॉजिटीव वे पे देखना है ताकि पेपर हॉल में चाहे आप प्री लिख रहे हैं या मेंस लिख रहे हैं तो अच्छा एक अप्रोच वहां दे सकते हैं ठीक है अभी तो अपन वंडे एक्जाम का ध्यान दे रहे हैं तो इस पे अपन ध्यान से प्रवेश किया था सेना पती जो है थल सेना पती जो है सेल्यूकस निकेटर था जादा च्छोटा कर दियुए है इसको जाद रकना है इसी ने जो है चंद्रगुप्त मौरिर के उपर आक्रमण किया और हार गया और हार नेक पस्चात क्या हुआ अपनी बेटी हिलेना को भी वाह साम जो है आपका करादिया संद्रकुप्त मौरी से ठीक है तो आपका बिंदु सार की मम्मी है लेना और आसोक की डादी इस प्रकार से याद किया जा सकता है बस एक एक रिलेशन बता रहा हूं ठीक उसके बाद सेलिकस निकेटर ठीक तो सोचो उसको युरेशिया जेटरोशिया वाला छेत्र जो है दहेज में मिला था लेकिन दहेज में बल नहीं देना है बिलकुल भी ठीक है जितने भी युवा है वही समाप्त करेंगे से दहेज को ठीक है तो कहीं भी अगर दहेज परता दिखाई देता है बहुत कठीन कानून है बिलकुल बता दिये करो जाके ठीक है और अपना नाम हिरन रखने बोल दिये करो देखो सर उल्टसीदे सिखा रहें ऐसा नहीं है लेकिन युवा ही इस चीज को खतम कर सकता है ठीक आगे बढ़ते ह अंभिक पराजित हो गया बताया है मैंने सारी चीज़े तो इतनी चाहिए याद रखना है अब जो मेन देखा जाए कि मेन इस ट्रक्टर क्या बनाना है तो मेन इस बनाना है पहले इंडोगरिक बनाना है जिसे बैक्टूरियन कहा जाता है यह फिर उसके वाद सक साख फिर पहलाव फिर यूची कुसान जिसको सिक्वेंस वाइज आई यह पड़ते हैं एकदम दिमाग में सारी चीज़े सट करके जैसा कि मैंने बताया कि यह वन जो आपका अक्रवनकारी सबसे पहले हुए से ल्यूकस निकेटर इसका इसका जो विवाह नहीं मतलब इसका जो युद जा सकते हैं वहां जो है पूछे गए प्रस्णों का आप लोग को आंसर भी दिया जाएगा उसके बाद है एक राजा थे सुभाग सेन नाम के उनको पराजित किया था 206 में तो इसे याद रखा जा सकता है फिर उसके बाद है डेमेट्रियस डेमेट्रियस याद रखना है पुस्मीत्र सोंग के काल में इसने आकरमण किया था पुस्मीत्र सोंग ने हैसेहरा पराजित किया था और जो है आपका शिकaras कर ये पहला यूणाlier願い साकता जिस Nhü ने आकरमन किया तहोमन तो समय सबस्टमत्र में कर रहे तो उस समय ने लिखिए महाभाष से और महाभाष से में पीरी सारी प्राप्त होती है तो यह पुछा जाता है किव प् уже過श्षा जाता है को आपका महाभाष से लिखा तो आपका अगे हो भी पराजित हो गया वापस जा रहा था उससे तो मिल गए नाक सेन और मिनांडर की बहुत सिक्षा की जानकारी मतलब मिनांडर ने नाकसें से बहुत दिसिक्छा प्राप्त की थी उसकी जानकारी मिलती है किसमें आपका मिलिंद पन्हों में ठीक है उसके बाद यहां दिखाए देगा हेलियोडोरस यह भी जो था आपका अक्रमणकारी नहीं था यह सिर्प आया था राजदूत क कहते थे बिल्कुल सारी चीज़ों को बिल्कुल यहीं 100% कांसेंट्रेशन के साथ याद रखना है अगर स्पीट तेज लगेगी तो स्लो करके देख लेना ठीक है तो प्रथम प्रतापिस आ सकते गुंदोफर निस इसी के समय सेंट थॉमस भारत में आए इसाई धर्म का प् कीर्यों को पढ़े थे आपक 되면 क्ममनकारी था नहाथ नहान को घुन को किस नहारा तो नहपान को बीट्र साबटकर्णी ने मोगानंटो को सद्धि कि जो आपका यहां आप हमारे साथ सासन नहीं कर सकते ठीक है कैंज रातर था वजएeren जनकारी मिलती है केवाले छेतर मैं जूनागण जूनागण में मिलेगा आपको रुद्र दामन का इसकी जानकारी प्राप्त होती है फिर उसकेबाद यूची सासक और यूची सासक आते हैं तो याद रखना है कि इसे ही कुसान सासक गाए अब इनको भगाये थे मध्यशिया वाले चेत्र से, मध्यशिया मतलब को भारत के उत्तरपूरी वाले चेत्र से, और इनको पकड़ते पकड़ते इनके पीछे वापस आ गए थे, ठीक है, आई आराम से एक चोटी से जगह में समझा देता हूं, कि मानके चलो, ऐसे हलका चोटा से भारत का नक्सा बना लेते हैं यह सिक्किम रहा यह त्रिपूरा और मेजोराम यह भारत तयार हो गया ठीक है इस प्रकार से अपने हिसाफ से यहां से आये थे सबसे पहले शक ठीक है और इन लोग यहां से कौन इनको मतलब पीट पार्ट के बाहर भेगा था तो यही यूची सासा कुसान वंस के लोग ही जो है भेजे थे ठीक है तो कुसान लोग भेजे थे किनको शको को जो कि यहां अपनी चोटी-चोटी साखा बना के बठे थे डिटेलिंग क्लास में देखो समझ में आयागा उसके बाद इन कि यहां कश्मीर भी इनका केंद्र रहा है जिसमें कनिष्क ने अपना प्रशाशन किया और चौथी बहुत संगीती कराई और चौथी बहुत संगीती हंड्रेडी में हुई थी आगे में पढ़ेंगे देखिए याद रखिएगा कि यूची सासक आकरमन कारी आये जिसमें भारत में कुसान के संस्थापक थे जो कचुघुली कटफीस तो इन्होंने ने जो है रोमन सिक्के चलाय जो कि cycling के सिक्के लिए बहुत कुशान लोग-बरसित थे अगर नियमिती रूप से अगर कहा जाए कि किसने सोने के सीख के चला है तो आपका वो थे विम कटफिजस देन उसके बाद है इस वंस के प्रतापी सासक कौन थे कनिश्क जिनके बारे में आई ये पढ़ते हैं कुछ डेटेलिंग देख लेते हैं देखिए इसके दो राजधानी थे एक थे पूरुसपूर जो वर्तमान लिखा इससे हमेशा प्रस्ण पूस्ता है ठीक है और आपका इससे ने चौथी बहुत संगीती कराई थी 108 में कहां कुंडल वान आपका कश्मीर वाले चेत्र में और अश्वगोस और वसुमित्र इस समय क्या कर रहे थे अध्यक्चता कर रहे थे इस प्रकार से याद रखन यहां डहर पर शेता है थो चैंतर में जितने भी भणतित लोग कहा रे सकता है यहीं के हैं ठीक है कनिस्क यहां भारति राम जैसे नजelsonर आ रहा है लेकिन यह कोई भार के लोग नहीं है यह भारती ही है तो भारत की विशेष्टा अपने आप में एक मतलब व्यापक है तो किसी प्रकार से भी निगेटिव प्रवाह में भारत तरहिए उसके बाद का इसके इसे ही बहुत्ध धर्मका क्या कहा जाता है विश्व कोष कहा जाता है बहुत्ध धर्मका तो कों से दर्मका पालान किया बहुत धर्म का पालन किया, कहां से आया, तो आपका यूची वाले चेतर से आया, मतलब आपका उत्तर, पस्चिम उत्तर वाले चेतर से और चाइना के कुछ भाग से आया थे इन लोग, ठीक है, तो मतलब ऐसे एकदम पर्फेक्टली अगर बोला जाया, तो वो डिटेल क्लास में देखेंगे, लेकिन याद रखिएगा, कि आपका उत्तर पस्चिम वाले चेतर से इन लोग आये थे, उसके बाद याद रखना है कि करिकैस के साथनकाल में मूर्ति कला याद रखना है, तो यह गंधार सैली है, और यह आपका मतलब सैली, इसकी डिटेलिंग देख सकते है अगर आसानी से समझें इसे तो याद रखना है चात्रों की असानी से समझने के लिए जो मथूरा सैली दिखेगी यहां तो इसमें लाल रंग का उप्योग के जाता है हमेशा प्रस्ण पूछा जाता है मतूरा सैली जो है वह लाल धूसर मिट्टी से बनती है देन उसके बाद गौतम बुद्ध की सबसे ज़्यादा प्रतिमा इसमें मिली है गंधार कला में याद रखिएगा कि इंडो ग्रीक दिखाई देगा इंडो बैक्टिरियन और आपका इंडो युनानी कला इसमें यह प्रस्ण पूछता है अब आगे बढ़ते हैं यह अब यहां से स्टार्ट होता है हमारा प्रस्ण तो प्रस्ण को भी हमें देख के सोच के और समझ के बनाना है कि किस प्रकार से आकरमण कारियों के प्रस्ण पूछे जाते हैं ठीक है बाकि आशा करता हूँ सारी चीज़े आप लोग को समझ में आई होगी अब देखिए प्रस तो याद रखेगा इस्ट्रेटो दूती नाम का जो एक सासक था उसने सबसे पहले सीसे के सिक्के चलाए आगे बढ़ते आईए उसके बाद है बिना बेगार के किसने सुधरसंजील का जिनोद्धार कराया जिनोद्धार का मतलब समझते हैं कि आपका डेंडिंग पेंडिंग ठीक है नहीं इसका कुछ और क्या बोलते हैं वर्ड होता है जैसे देख सकते हैं इंग्लिश में रेनोवेट कराना ठीक है अटेंडिंग पेंडिंग मत बुल देना भाई लिक मत देना कहीं भी अगर लिखने वाला रहेगा तो रेनोवेट कराया था सुधरसंजील को किसने रूद्रदामन प्रथम ने ठीक है आगे बढ़ते हैं और कहा है रूद्रदामन का जुनागड़ अभी लेक आपका गुजरात में सुची एक को सुची दो से सुमेलित कीजिए ठीक है भई सुमेलित कर देते हैं डेमेट्रियस रूद्रदामन गॉंडो फरनीस विम कट फि अचैन से रूद्रदामन कोर था तो रूद्रदामन था आपका शक्क ठीक है गुजट क depict to साइस आपका कानिष्क चमच मोंगों इस्तभी तोड़ी सी न sodium आफ कोश्या नमबर फोर कला की गंधार शैली मैंने बताया कि कला की गंधार जो कि कुशान काल से सम्मधित है आगे बढ़ते आई ए उसके बाद है अगर कहा जाए कि विदेशी आक्रमनकारी के बाद अगर किसी ने प्रसासन सबसे बहतर किया तो वो किया था कुशाणों ने तो इस प्रकार से याद रखना है उत्तर तथा उत्तरी पस्चिमी भारत में सरवाधिक संख्या में तांबे के सिक्के जारी किया किस ने किया तो याद रखना है तांबे के सिक्के बताया था कुजू एक ने किस एक ने मतलब इने ऐन च devotion पर प्रस्ण पुछेगा तो प्रस्ण लेना हमें कुसान एब कहरें को इसमें आपको एक राजा के अधारीत भी पूछेगा तो आपका कनिश्क के शिक्खे में इस mem techniakyn मिलता है धना बूद्ध का अंकन किसके को दिखाई देर हैं और भी इस प्रकार से आद रखना है आगे बढ़ते आईए अगले हमारा निम्न लिखित में से दिखाई दे रहे हैं आप लोग को एक्चुली फॉंट को इसने बढ़ा कर दिया उसके वाज़ा से सेट होने का थोड़ा मैं पीछे हो जाता हूं यहां क्या है निम्न लिखित में से किसने भारत में स्वन सिक्कों का प्रशलन नियमित उपयोग के लिए किया अभी देखो प्रशन पूछने का नजरिया लगो गया है लेकिन इसका आंसर ही वही होगा आपका विम कट फिसस ने जो है आपका सिक्का चलाया था ठीक कैसरे जाता है विक्रम संवन्थ कब से प्रारंभुआ पेचीद भारत में अगर किसी कलेंडर को उपयोग किया जाता है तो वह आपका सक संवन्थ को उपयोग किया जाता है जैसे कि आपने सुना होगा चैत्र बैसाग जेश्ट असार सावन भादो कुमर कार्तिक मांग पॉस अगन फागुन यह जो है आपका इसी कंतरगात आता है तो 78 AD म विक्रम संवन्थ चाल हुआ था वो गुप्तकाल के समय में आपका 57 इसापूर मता 57 BC अब आप लोगों के लिए एक प्रस्न दिखाई देगा यहां जिससे यह पता चलेगा कि आप लोग की पढ़ाई कैसी चल रही है और बिलकुल कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दिजेग करते हैं केफ हो गए आगे बढ़ते हैं इंगे लिखे को सुची रिए मने इस है और एशे करके मिला देखे लेते हैं थो गांधार काला किसका है आपका गंधार कलग कुषान सिधा सिधा दिखाई दे रहा है है से करके मिला देते हैं तो कि तीन दिखाई देगा एक तीन फिर से वैसे प्रस्ना आगे को बही देख लो भई यही आंसर होगा ठीक है जुनगड़ सिलालेक किसका है तो भायरूद्रदामन का दिख रहा है बी का 4, okay, 3, है C का 3, C का 3, कैसे हो सकता है, ये गड़बढ होगा भाई, ये इसका आंसर नहीं होगा, कुछ न कुछ यहां गड़बढ है, ठीक है, अप्शन में कहीं, ओल जोल है, तो इस प्रकार से आंसर इसका नहीं लेना है, ठीक है, तो क्या लेना है, गंधार का ला तो क्या हो जाएगा इसका, 3, ठीक है, जुनागर शीला लेक कि इसका है, रूद्रदामन का, क्या हो जाएगा, 4, देन उसके बाद, मिलिंद पन हो किसका है, तो मालूम है, हमें पढ़े, मिनांडर, तो मिनांडर की जानकारी मिलती है, तो आपका ये हो जाएगा, एक, ये जाएगा, इसका असर, इस प्रकार से जाह सकता है, टाइपिंग में कही न कहीं, इसमें मिस्टेक है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं ही अगर उसमें कुछ किसी प्रकार से तरूटी होगी, तो छामा चाहूग, तो इसमें बिलकुर नहीं है, अफगानिस्तान का बमियान प्रस और युनानी आक्रिती का सम्मिस्रण है उसे कहते हैं तो जैसे कि बताया मैंने भारती और युनानी दोनों का मिस्रण कंधार कला से लिके लाएगी अगर लाल बल्वा पत्थर पुछे रहता तो आपको मतुरा से लिरहती है ठीक है आगे बढ़ते हैं पेरिपल्स ऑफ दा इ अधीन किया था साइरस था यह डेरियस प्रथम था या आपका शहार स्था यह आप लोगों के लिए प्रस्ण है आशा करता हूं आप इसका कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देंगे उसके बाद याद रखना है अगला है प्रस्ण यह पिछला प्रस्ण है जो कि पूछा गय करें ठीक है दूआ करता हूं उनके लिए आशा तो नहीं लेकिन मैं दूआ करता हूं कि वो जरूर अपने क्या प्राप्त करें एड्मिनिस्ट्रेटिव सर्विस को ज्यादा समय ना लेते हुए इसी के साथ इजाज़त चाहूंगा चाहतरो जैहिन जैभारत